कान दर्द ठंडी हवा लगने, कान में पानी जाने, दांत खराब होने, अकल ताड़ निकलने, कान में मैल, खुनसी, प्रदहा होने और चोट लगने के कारण सूजन आदी होने से कान में दर्द हो सकता है युनानी इलाज, रोगन समा आद कुशा, गुनगुना करकर कान में डाले, कान के हर रोग जैसे कान दर्द, कान बहने, कम सुनने और कानों में आवाज आने जैसे रोगों की उत्तम इयर ड्रॉप्स है इतरी फल सनाई और इतरी फल किशनी जी पांच-पांच ग्राम मिलाकर पानी से खाएं, इस से कान का दर्द रुपता है गुलजम दो भाग और रोगन गुल आठ बूंद मिलाकर गुनगुना गरम करके कान में डालने से कान के तेस दर्द में आराम मिलता है अगर कान के चारों तरफ सूजन हो जाए तो जमादे राहत गुनगुना गरम करके पांच ग्राम की मातरा में कान के चारों तरफ लगाएं कान बहना युनानी इलाज कान साफ़ करके रोगन समा आत कुशा गुन-गुना करके दो दो बूंद कान में दिन में तीन बार डालें कान बहने की उत्तम इयर डौप्स है कुर्स अस्पर दो बोली कूटकर इतरी फल किशनीजी 10 ग्राम में मिला कर दिन में तीन बार भुजन के बाद पानी से खाएं बहरापन सुनने में दिक्कत आना, वृद्धाबस्ता, कान में चोट लगने या किसी दवा की रियक्शन के कारण यह रोग हो सकता है युनानी इलाज रोगन समाआत कुशा गुनगुना करके दो दो बून कान में दिन में तीन बार डालें कम सुनने की उत्तम इयर डॉप्स है करण नाद यानि कान बजना कान से आवाज आना कानों में घंटी यह बजना कानों में भिन भिनाहट, जन जनाहट या सूंसूं की आवाजे आने के रोग को कर्ण नाद यानि कान बजना कहते हैं युनानी इलाज रोगन समाद कुशा गुनगुना करके दो दो बूंद कान में दिन में तीन बार डालें कर्ण नाद की उत्तम एर ड्रॉप्स हैं पांच-पांच ग्राम इत्री फल जमानी और इत्री फल मुलैयन में एक ग्राम बर्शाशा मिलाकर पानी से दिन में तीन बार भोजन के साथ खाएं कान में खुजली युनानी इलाज हब्बे मुसफिक हून की चार गोली पानी से दिन में तीन बार भोजन के साथ खाएं अंदर बाहर सब तरह की खुजली की उत्तम दवा है दो बूंद कुल्जम और चार बूंद रोगन गुल मिलाकर गुनगुना करके कान में दिन में तीन बार डालें इद्री फल शहातरा और माजून उश्बा पांच-पांच ग्राम मिलाकर पानी में शर्बत उश्बा से रात को खाएं कान में फुनसी या घाव होना कान में कई पार फुनसी पस्टदार दाने होने घाव या चोट लगने से और मेल जमा होने से पीड़ा होने लगती है कान में मिलाकर शर्बत उश्बा से तीन बार ठीक होने तक दे सुबह शाम 10 ग्राम माजून उश्बा को आधा कप पानी में दो बड़े चम्मच शर्बत उश्बा मिलाकर सेवन करें इस से फुड़े फुनसी दर्द सूजन खुजली दूर होती है यह घाव और पोड को सु को सुआ करें ज हुआ